oh hello friend यह one plus not the c2 5G phone दोस्तों इस phone में kombos की problem है आप देख पारें इसका कॉम्बो तूटा हुआ है दोस्तों इस जो not the c2 phone में कोंबो replace करेंगे दोस्तों तो video इख़िन करें अद्र कि चैनल पर नान आप को चैनल को subscribe कर लें दोस्तों इसका ये back पैनल निकाल दिया है वन प्लस नार्द सीटू 5G फोन में दिखाएंगे किस तरीके से कॉम्बो रिप्लेस करना है दोस्तों वीडियो स्कीम न करें पर हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों इसके सिम ट्रेप पहले निकालेंगे दोस्तों नार्द सीटू 5G फोन में कॉम्बो रिप्लेस करना है दोस्तों पहले इसकी मेडिल निकालेंगे आसानी से दोस्तों स्क्राइब को बहुत असानी से निकलना है कि इसमें फिंगर्ण भी होता है यह दोस्तों अफ़प देखेंगे यह जो फिंगर का पंच है नजदिक से आपको दिखाएंगे इस पंच को आसानी से निकालना होता है क्योंकि इस पटे को फट जाने के बज़र से इसका फिंगर काम नहीं करेगा दोस्तों वन प्लस नार्द सी टू फाइब जी फोन में कॉम्बो आपको रिप्लेस करके दिखाएंगे बैटी निकालने के बाद इसमें पट्टा निकाल देंगे इसका और इसको हलका सदका देके बाहाद निकालेंगे दोस्तों एफोन के लिने की बज़र से इसका केमबो तूट गया है वन प्लस नार्द सी टू फाइब जी दोस्तों इसका जो जाली है इसको भी निकालेंगे अच्छे तरीके से क्योंकि हमें लगाना भी इस जाली को दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखें वीडियो स्किप न करें यह जाली इसकी है जो स्पीकर के उपर लगाई जाती है दोस्तों और इस जाली को पहले हमें अच्छे तरीके से लगा देना है दोस्तों वन प्लस नाद सी टू फाइब जी फोन में कॉम्बो रिप्रेस करके आपको स्टेप बाइ स्टेप दिखाएंगे इस जाली को बहुत आसानी से लगा देना है दोस्तों इस जाली लगाने से यहां से कारवन या मिट्टी दोल नहीं जाती है दोस्तों यह राइस का वन प्लस नाद सी टू फाइब जी फोन का कॉम्बो नया कैम्बो दोस्तों दोस्तों एक बार कॉम्बो लगाने से पहले हम चेक करेंगे यह हमारा कॉम्बो सही है या नहीं दोस्तों दोस्तों इसको एक बार हम चेक करके आपको दिखाएंगे और इसमें गम लगा करके अच्छे तरीके से इसको फिट कर देना है आपे दोस्तों एक बार बैटी लगा करके आपको दिखाएंगे किस तरीके से फोन कम्प्लीट करते हैं दोस्तों वन प्लस नाद सीटू फाइब जी फोन में दोस्तों कम्बो लगा दिया है एक बार हम इसको कम्प्लीट करने से पर एक बार चेक करेंगे बैटी लगा करके दोस्तों वीडियो लाज़ तक देखें वीडियो स्किम न करें दोस्तों बैटी का पंच लगा दिया है और इसी स्पीकर डबी को भी लगा देना है दोस्तों विसेज द्यान रखें जो यह फिंगर का जो पंच है इसका विसेज द्यान रखें क्योंकि यह बहुत जल्दी यहां से कराब हो जाता है दोस्तों इस पंच को अच्छे तरीके से पंच करना है वन प्लस नाद सी टू फाइब जी फोन में दोस्तों कॉम्बो हमने नया लगा दिया है और इसको अच्छे तरीके से हड़ी को फिट कर देना है वीडियो लाच्ट देखेंगे दोस्तों स्टेप बाई स्टेप आपको कंप्लीट करके दिखाएंगे दोस्तों इस पंच करना है दोस्तों इस तरीके से चेप करना है वन प्लस नार्ग से च्छि तो फाइब जी में दुमिद आपको कैमबो रिपलेस करके दिखाया इस वीडियो में साड़ प्रव दूस्कर हो चुके हैं और यह इसका बैक पैनल आच्छे तरीके से लगा देना है दुम दुमिद दूस्तों इस पे लबाड अच्छे तरीके से टाइट करना है क्योंकि कि यह एर नरुकनेफ इस कॉमबो में जोस्तों वन प्लस नार्द सीटु 5G फोन में कॉम्मो रिप्लेस करके आपको दिखाया है दोस्तों आप देख पार है फोन का सुचॉप खुल दिया है जोस्तों आप देख पार है फोन पावर ओन हो चुछा है दोस्तों आप देखवारा है फोन एमेर्जेंसी से हम चेक करके आपको दिखाएंगे फोन में जो कोईमबो हमने डाला है बहुत अच्छी त्पिके से काम कर रहा है दोस्तों कि वन प्लस नार्द सीटू 5G में आपको कोईमबो रेप्लेस करके दिखाया दोस्तों कि फोन कम्प्लीट हो चुका दोस्तों एक से एक अच्छी वीडियो प्लोट करते रहता हूं दोस्तों वीडियो इसकिम ना करें लाज तक देखें आप मिलता है ले वीडियों तब तक में जाहिन जाहिन जावारत